Bollywood cafe आज एक्सप्लेन कर रहा है एक डच मूवी जिसमें एक स्टूडेंट को अपनी टीचर से प्यार हो जाता है और ये स्टूडेंट अपनी टीचर को पाने के लिए किस हद तक जाता है, देखेंगे हम इस मूवी में। मूवी के लीड रोल में 30 साल की एक लाना नाम की टीचर हैं। लाना इस स्कूल में टेंथ तक के बच्चों को डच लैंग्वेज पढ़ाती हैं। लाना ने आज क्लास में टेस्ट रखा है, वो टेस्ट पेपर सभी स्टूडेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर रही हैं और सभी को टेस्ट के रिलेटेड इंस्ट्रक्शन पास करती हैं।
Eerst even de tekst heel aandachtig twee keer doorlezen. Goed.
टेस्ट पेपर डिस्ट्रीब्यूट करने के बाद में लाना अपनी चेयर पे बैठ जाती हैं और अपने काम में बिज़ी हो जाती हैं।
Beginnen. Succes allemaal.
तभी वो देखती हैं कि उसके सामने चेयर पे बैठा एक लड़का इस क्लास में अभी नया आया होता है और वो उसको घूर रहा होता है। लाना की नज़र इस नए स्टूडेंट पे पड़ती है और वो उस स्टूडेंट को अपने आप को घूरते हुए पकड़ लेती हैं, लेकिन ये स्टूडेंट अभी भी लाना को घूर रहा होता है। लाना फ़िलहाल के लिए इसको इग्नोर करके फिर से अपने काम में बिज़ी हो जाती हैं, लेकिन ये स्टूडेंट अभी भी इस टीचर को घूर रहा होता है और टेस्ट देने में कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाता है। लाना थोड़े गुस्से की नज़र से उस स्टूडेंट को देखती हैं, लेकिन फिर अपने काम में बिज़ी हो जाती हैं। स्कूल के बाद में लाना अपनी डॉटर को दूसरी स्कूल से पिक करती हैं और जब वो कार को स्टार्ट कर रही होती हैं तो वो देखती हैं कि सामने वो नया स्टूडेंट अपने डॉगी के साथ घूम रहा होता है। लाना उसको ध्यान से देखती हैं। लाना की बेटी मॉम को घर चलने के लिए कहती हैं तो लाना कार स्टार्ट करती हैं और फाइनली उस स्टूडेंट पे नज़र मारते हुए घर की तरफ़ चली जाती हैं।
Die is echt vogelliefhebber en die verzamelt ook zelf allemaal uh, opzetbeelden van vogels.
नेक्स्ट डे क्लास में एक स्टूडेंट क्लास में सबके सामने अपनी स्पीच दे रहा होता है तो पीछे की बेंच पे बैठी दो लड़कियाँ हंसने लग जाती हैं।
En zelf vindt het ook heel mooi om ze te kunnen fotograferen voor hun
तो लाना उन दोनों लड़कियों को अपने फ़ोन से खेलने के लिए मना कर देती हैं और कहती हैं कि फ़ोन मेरे हवाले कर दो।
Dames, met de telefoon gaat na de les, ja?
वो लड़की फ़ोन लाना को लाके दे देती है और जाते समय लाना को गाली बोलती है।
We gaan na de
तो लाना कहती है कि क्या बोला तुमने?
Zou je even naar een thee?
तो वो स्टूडेंट बोलती है कि बहरी हो क्या?
Ik noemde u geen teef.
तो लाना कहती है कि मुझे पता है कि तुमने मुझे बोला है।
Maar ik ben niet doof.
तो वो स्टूडेंट कहती है कि मैंने तुम्हें नहीं बोला है, मैंने तुम्हें डर्टी बोला।
Ik noemde u een vuile teef.
लाना इस लड़की को अब क्लास से बाहर निकाल देती हैं तो वो स्टूडेंट लाना को बोल के चली जाती हैं और यहाँ पर वो लड़का लाना को वैसे ही घूर रहा होता है।
Ik weet wel een Wegwezen.
लंच ब्रेक में लाना जब कॉफ़ी पी रही होती है तो वो देखती हैं कि नीचे वही लड़का उस लड़की को जिसको क्लास से बाहर निकाल दिया था, उसके साथ वो बदतमीजी कर रहा है, वो उसका बैग खाली कर देता है और उसकी साइकिल को फेंक देता है। ऐसा लग रहा था कि ये लड़का अपनी टीचर लाना को डिफेंड कर रहा है और उसके साथ उस लड़की के द्वारा की हुई बदतमीजी को पनिश कर रहा है। लाना फिर लंच ब्रेक में स्कूल की एक और टीचर को पूछती है कि वो जो नया लड़का आया है वो थोड़ा अजीब बिहेव नहीं कर रहा है।
Gewoon niet. Waar staan hier? De manier waarop hij naar je kijkt.
तो वो टीचर बताती है कि उस लड़के का नाम बैनी है और वो कहती है कि मुझे नहीं लगता कि उस लड़के में कोई प्रॉब्लम है, वो बिल्कुल नॉर्मल है।
Ik weet niet.
लाना को जब ये पता चलता है कि बैनी बिल्कुल नॉर्मल है तो वो स्कूल की छुट्टी के बाद में बैनी को कहती है कि मुझे तुमसे बात करनी है और वो बैनी को एक खाली क्लासरूम में ले जाती है।
Benny, kan ik je even spreken?
वो बैनी को बैठने के लिए बोलती हैं।
बैनी ने अभी अभी स्कूल ज्वाइन किया था, इसलिए लाना उससे पूछती हैं कि तुम्हें यहाँ पे कैसा लग रहा है और तुम्हें स्कूल पसंद आया क्या?
Hoe is het met je?
तो वो कहता है कि हाँ ओके है।
Oké.
तो लाना पूछती है कि तुम अपने क्लासमेट के साथ घुलते मिलते नहीं हो, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है?
Vind je leuk op school? Kun je goed opschieten met je nieuwe klasgenoten?
तो बैनी कहता है कि तुम मुझसे क्या चाहती हो?
Wat wilt u van me?
इस ब्लंट आंसर से लाना को कुछ समझ में नहीं आया कि वो कैसे रिएक्ट करे। तो वो पास से एक चेयर उठाती है और उसके पास बैठ जाती है और वो कहती है कि मुझे तुम्हारी चिंता है, मैं तुम्हारी कोई हेल्प कर सकती हूँ तो मुझे बताओ।
Je weet waar ik het over heb, hè? Kan ik je misschien ergens bij helpen?
और ये कहते हुए लाना अपना हाथ बैनी के पैर पे रख देती है। तो बैनी कहता है कि मुझे सच सच बताओ तुम्हें चाहिए क्या?
U wilt mij niet helpen.
इस बात पर लाना फिर से बैनी को करेक्ट करती है और कहती है कि तुम गलत समझ रहे हो।
We hebben het hier wel over jouw toekomst, hè? Ik, bedoel, ik heb het proefexamen nagekeken dat jullie vorige week hebben gemaakt.
लास्ट वीक मैंने तुम्हारे टेस्ट पेपर चेक किए थे, तुम्हारा स्कोर बहुत वीक है।
En jij scoort als een van de weinigen daar een dikke onvoldoende.
मैं एज ए टीचर तुम्हें समझा रही हूँ कि तुम्हें कोई हेल्प चाहिए तो मुझे बताओ। लेकिन बैनी हंसता रहता है और कहता है कि मुझे सच बताओ तुम्हें चाहिए क्या।
Eh, wat wilt u echt van mij?
जब बैनी बिल्कुल भी नहीं समझता है तो लाना कहती है कि मेरी मीटिंग है, मुझे जाना पड़ेगा।
Ik heb nu een vergadering, dus ik moet gaan.
अब बैनी को सही तरीके से समझाने की लाना की ये कोशिश नाकामयाब रही।
Eh,
लाना अपने घर जाके सभी स्टूडेंट के स्कोर कार्ड चेक कर रही होती हैं तो वो देखती हैं कि बैनी का स्कोर बहुत कम होता है और वो इसी बात को समझाने के लिए बैनी के साथ क्लासरूम में गई थी। लाना अपने घर में अपनी डॉटर और अपने हस्बैंड के साथ रहती हैं। हैं। अगले दिन क्लासरूम में छुट्टी के बाद में क्लासरूम से सारे स्टूडेंट चले जाते हैं तो लाना भी अपना बैग पैक करने लगती हैं और एक एक करके चीजें अंदर डालने लगती हैं। बैग पैक करने के बाद में जब वो क्लासरूम से जा रही होती हैं तो वो देखती हैं कि वहाँ पर बैनी का बैग रखा हुआ है। वो बैनी के बैग को उठाती हैं और उसको ओपन करती हैं। ओपन करते हुए वो क्लासरूम के बाहर भी देखती हैं कोई देख तो नहीं रहा और फिर वो बैनी के बैग से उसका टी शर्ट निकालती हैं और उसको स्मेल करने लगती हैं, जिससे हमें पता चलता है कि लाना बैनी से काफी अट्रैक्टेड फील करती हैं, इसलिए वो उसके टी शर्ट को स्मेल करती हैं। थोड़ी देर बाद में वो बैनी के टी शर्ट को उसके बैग में डाल देती हैं और वो अचानक ही देखती हैं कि जैसे कोई उसको क्लासरूम के बाहर से देख रहा है। वो इधर उधर देखती हैं लेकिन उसको वहाँ पर कोई भी नहीं मिलता। लाना घबरा के बाथरूम में चली जाती हैं और अंदर जाके गहरी सांस लेती हैं। लाना बाथरूम में मिरर में देखती हैं और थोड़ी देर बाद में वहाँ पे पानी पीने लग जाती हैं और जब वो अपना सर वापस पानी पीकर ऊपर उठाती हैं तो वो देखती हैं कि वहाँ पर बैनी खड़ा है। लाना बैनी को देखे थोड़ी शौक हो जाती है, लेकिन बैनी किसी एग्रेसिव अल्फा मेल की तरह लाना का हाथ पकड़ लेता है। लाना काफी घबराई हुई लग रही थी, लेकिन वो बैनी के चार्मिंग अट्रैक्शन को रजिस्ट नहीं कर पा रही थी और वो बैनी को बिल्कुल भी नहीं रोक रही। बैनी लाना को नेक पे किस करता है, लेकिन जब वो लाना को लिप्स पे किस करने लगता है तो लाना पीछे हट जाती है।
वो कहती हैं कि आज के बाद में ऐसा फिर कभी भी नहीं होना चाहिए, ये बात तुम अच्छे से समझ। जब लाना जाने लगती है तो बैनी कहता है कि तुम भी तो यही चाहती हो ना।
Maar u wilt mij ook.
तो लाना कहती है कि तुम मेरे स्टूडेंट हो, तुम मेरे बच्चे जैसे हो, मैं तुम्हारे साथ अफेयर नहीं कर सकती हूँ, तुम ये बात क्यों नहीं समझ।
Ik wil dat even heel erg duidelijk tegen jou zeggen. Liefde van voor een leerling, hoor.
और ये कहते हुए वो वहाँ से चली जाती हैं। आज की पूरी रात लाना सिर्फ़ बैनी के बारे में सोचती रही और अगले दिन सुबह वो जब क्लासरूम में जाती है तो वो देखती है कि क्लास में सभी बच्चे टेस्ट दे रहे होते हैं, लेकिन बैनी उसको वैसे ही घूर रहा होता है। लाना बैनी को देखती है और गुस्से की नज़र से समझाने की कोशिश करती है, लेकिन बैनी टस से मस नहीं हो रहा था। फाइनली लाना को ही नज़रें झुकानी पड़ी। क्लास के बाद में बैनी चलते चलते लाना के पास आ जाता है और अपने कंधे से उसके कंधे को टच करते हुए कहता है कि मुझे तुमसे मिलना है, मुझे तुमसे बात करनी। लाना को तो जैसे पता ही था कि ऐसा ही कुछ होने वाला है। लाना बैनी को स्कूल के एक कोने में ले जाती है। और वो चारों तरफ़ देख के कहती हैं कि कि क्या कर रहे हो बैनी? देखो हमारे बीच में जो हुआ वो नहीं होना चाहिए था।
Wat er nu mogen gebeuren.
वहाँ पे स्कूल के दो और टीचर आ जाते हैं और ये बात करते करते रुक जाते हैं। उन टीचर्स के चले जाने के बाद में और कोई आसपास नहीं होने के कंफर्मेशन के बाद लाना फिर से बैनी को कहती हैं अब ये सब नहीं होगा।
Vergeet het alsjeblieft.
और वो कहती हैं कि मुझे भूल जाओ, मुझे माफ़ कर दो।
Begrepen?
बैनी यहाँ पे खड़ा खड़ा देखता ही रह जाता है और लाना वहाँ से चली जाती है। स्कूल के बाद में लाना जब पार्किंग में अपनी कार के लिए जाती है तो वो देखती है कि उसकी कार का फ्रंट मिरर टूटा हुआ है और कार में डेंट भी लगा हुआ है। ऐसा लग रहा था कि बैनी ने ये सब किया है। लाना चारों तरफ़ देखती है, लेकिन उसको वहाँ पर कोई भी नहीं मिलता है। लाना अपनी डॉटर को लेके वापस घर आ जाती है और जब वो गार्डनिंग कर रही होती है तो उसका हस्बैंड पूछता है कि कार में डेंट कैसे लगा?
Wat is er met je auto gebeurd?
तो वो कहती है कि एक लैंप पोस्ट से टक्कर हो गई थी।
Oh, het is heel erg stom. Ik was um, ik wilde die gewoon zo'n lantaarnpaal
तो उसका हस्बैंड कहता है कि लैंप पोस्ट से टक्कर होने पर तो ऐसे स्क्रैच नहीं पड़ते हैं। तो लाना कहती है कि ऐसा हो सकता है, तुम्हारी चाय ठंडी हो जाएगी, तुम जाके पी लो। लाना फ़िलहाल इस बात को अपने हस्बैंड को नहीं बताना चाहती थी, क्योंकि उसको पता था कि अगर वो बताएगी तो बैनी के साथ दूसरी हुई बातें भी उसको पता चल जाएगी, इसलिए वो इस बात को अभी के लिए टाल देती है।
Kom zo. Jongens, de opdracht is om een sollicitatiebrief te schrijven naar je favoriete stageplaats.
नेक्स्ट डे लाना क्लासरूम में सभी स्टूडेंट को एक टेस्ट पेपर देती हैं, जिसमें वो उन सभी स्टूडेंट को डच लैंग्वेज में इंटर्नशिप के बारे में लिखने को कहती हैं और कहती हैं कि आपको इसमें आपकी अपनी फेवरेट पोजीशन, कंपनी में जॉब कैसे मिलेगी, आपको कैसी जॉब पसंद है, इसके बारे में लिखना।
En dan is het de functie. En ik wil graag dat jullie de indeling hanteren zoals jullie vorige week hebben. Benny? Ik vind het niet grappig. Echt niet.
तो कुछ स्टूडेंट क्वेश्चन पूछते हैं कि ये ऐसे कितना लंबा होना चाहिए एंड सो ऑन।
Zijn er vragen?
तो बैनी क्लासरूम
Nee?
Nog vragen?
में लाना को पूछता है कि क्या जॉब पाने के लिए किसी के तलवे भी चाटने पड़ेंगे क्या?
Het lekker om maar te likken.
तो इस बात पे लाना काफ़ी सरप्राइज़ होती है और क्लास के सभी स्टूडेंट हंसने लग जाते हैं। तो लाना कहती है कि पागल हो गए हो क्या? चुपचाप मेरी क्लास से बाहर निकल जाओ। लेकिन अब क्लास का माहौल थोड़ा खराब हो गया और क्लास में लाना की कोई बात नहीं सुन रहा। तो लाना बैनी के पास जाकर उसका बैग उठाती है और उसके बैग को क्लासरूम के बाहर फेंक देती है और कहती है कि निकलो यहाँ से और जाओ प्रिंसिपल के पास।
Stil! We zijn eraan klaar
लेकिन बैनी को अभी भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। वो आराम से लाना को अभी भी ऐसे ही घूर रहा है। तभी वहाँ पे कोई स्टूडेंट बोर्ड पर डस्टर फेंक देता है और सारे स्टूडेंट मिलके वहाँ पे चिल्लाने लगते हैं। तो लाना परेशान होके क्लासरूम से बाहर चली जाती हैं। अगले दिन लाना जब जंगल में जॉगिंग कर रही होती है तो उसको ऐसा लगता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है। काफ़ी देर ढूँढने के बाद में भी लाना को वहाँ पर कोई भी नहीं मिलता है। लेकिन लाना यहाँ पे काफ़ी डर जाती हैं और डर के मारे वापस भाग के घर पे आ जाती हैं और अपनी डॉटर को पढ़ाने लग जाती हैं।
En al die holten in de stof.
तभी लाना के घर पे फ़ोन रिंग करता है।
Ik krijg hem aan mijn
लाना जब फ़ोन पिक करती हैं तो दूसरी तरफ़ से कोई नहीं बोल रहा होता है।
Met Lana?
लाना थोड़ी अपसेट हो जाती है। लाना वापस अपनी बेटी को पढ़ाने बैठने ही वाली थी कि वापस से फ़ोन रिंग करता है। उसको पता चल जाता है कि ये सब बैनी करता है। वो मन ही मन काफ़ी डर जाती है और टेलीफोन के रिसीवर को नीचे ही रख देती है।
Telefoon is kapot.
इस बात से लाना काफ़ी डर जाती है। अगले दिन लाना जब स्कूल में जाती है और क्लासरूम के बाहर से ही वो देखती है कि बैनी अंदर बैठा है तो लाना बैनी को देख के काफ़ी डर जाती है और क्लासरूम के बाहर ही कुछ सोचने लग जाती है, जैसे उसको अंदर जाने से उसका डर रोके जा रहा था। लाना बैनी से इतनी ज़्यादा डर गई कि उसने रिसेप्शन पे जाके आज के दिन स्कूल से छुट्टी ही ले ली है और वो अपने घर पे चली जाती है और अपने हस्बैंड के साथ टाइम स्पेंड करती हैं।
Heeft u Benny niet? Lana zegt eens. Uh, Hele dag eh, lesgegeven.
अगले कुछ दिनों तक लाना स्कूल से ऑफ़ ले लेती हैं।
En? Heel goed.
उसका रूटीन यही रहता है कि वो अपने हस्बैंड के साथ टाइम स्पेंड करती हैं।
Ja, ze zijn zeer tevreden over me.
वो अपनी डॉटर को स्कूल से पिक एंड ड्रॉप करती हैं और अपने घर के पास ही लेक के सामने खड़ी होके काफ़ी टाइम स्पेंड करती हैं। आज लाना अकेली ही एक आर्ट गैलरी में टाइम स्पेंड करने के लिए आई हैं। इस मॉडर्न आर्ट के चाहने वाले बहुत कम लोग होते हैं, इसलिए आर्ट गैलरी बिल्कुल खाली जैसी है। लाना की नज़र एक खास आर्ट पे चली जाती है और लाना इस आर्ट को बहुत ध्यान से देखती हैं। तभी उसको ऐसा लगा कि बैनी उसके पीछे आ गया है और वो पीछे मुड़ के देखती है कि सच में ही बैनी वहाँ पे खड़ा है। लाना काफ़ी घबरा जाती है और आर्ट गैलरी से बाहर चली जाती है और सीढ़ियों से तेज़ी से नीचे उतरती है और आर्ट गैलरी के दूसरे रूम में चली जाती हैं, लेकिन वो देखती हैं कि यहाँ पर भी बैनी उसके पीछे पीछे आ गया है। लाना देखती हैं कि स्कूल में जो लड़का उसके पीछे पड़ा था, अब वो आर्ट गैलरी में भी उसका पीछा नहीं छोड़ रहा है। लाना बैनी से इतनी ज़्यादा डर गई है कि वो उसको डायरेक्टली फेस भी नहीं कर पा रही है। और बैनी अपनी ही मस्ती में लीना के पीछे ऐसे चल रहा था जैसे वो कुछ गलत कर ही नहीं रहा। लाना आर्ट गैलरी के एक कोने में जाके खड़ी हो जाती है, लेकिन बैनी ठीक अब उसके पास में आके खड़ा हो जाता है। लाना कुछ देर तक सोचती है और वो वहाँ से तेज़ी से जाने लगती है। लाना अब नीचे के फ्लोर पे जा रही है, लेकिन वो देखती है कि नीचे के फ्लोर पे बैनी ऑलरेडी पहुँच चुका है और वो भी अब लाना को सर्च कर रहा है। लाना इससे और डर जाती है और अब वो भाग के वापस ऊपर चली जाती है।
लाना अब तेज़ी से लिफ्ट की तरफ़ बढ़ती हैं और वो लिफ्ट लेके नीचे जाना चाहती हैं। जैसे ही लिफ्ट ओपन होती है, लाना जल्दी से लिफ्ट के अंदर चली जाती है, लेकिन इससे पहले कि लिफ्ट का दरवाज़ा बंद हो, वहाँ पे बैनी आ जाता है और वो भी लिफ्ट के अंदर घुस जाता है। बैनी को देख के लाना को पता नहीं क्या हो जाता है। लिफ्ट का दरवाज़ा ओपन होने के बावजूद भी लाना पीछे हट जाती है और जैसे बैनी को लिफ्ट के अंदर इनवाइट करते, वो यहाँ से भागने की कोशिश नहीं कर पाती।
Ik wil dat je weer naar school komt, niet doen.
वो उससे फिजिकली इतनी अट्रैक्टेड है कि उसके डार्क मैग्नेटिज्म को वो रजिस्ट ही नहीं कर पाती थी।
Ik wil dat je weer naar school komt.
बैनी कहता है कि I miss you. लाना गहरी सांस लेती है और बैनी उसके हेयर से थोड़ा प्ले करता है।
Ik mis je.
लाना बैनी से इतनी ज़्यादा अट्रैक्टेड है कि वो उसको देखते ही उस पर किस करने के लिए लीन होती है, लेकिन बैनी उसको पीछे धकेल देता है।
Nee.
लाना को कुछ समझ नहीं आता, वो पीछे हो जाती हैं और कुछ देर बाद में ये दोनों यहाँ पर इंटीमेट होते हैं। लाना की ज़िंदगी अजीब कसम कसम उलझी थी कि उसकी बॉडी तो अब बैनी को चाहती है, लेकिन उसका दिमाग कहता है कि उसकी डॉटर और उसका हस्बैंड उसके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। वो कुछ दिनों तक इसी कसम कसम रही कि अब वो क्या करें, क्या वो बैनी के साथ ऐसे ही रिलेशन बनाती रहे या फिर बैनी से छुटकारा पाने का कोई रास्ता निकाले। लाना ने मनी मन एक ऐसा प्लान बनाया जिससे उसकी फैमिली भी सेफ़ हो जाएगी और वो बैनी से भी छुटकारा पा सके। लाना अब कई दिनों के बाद में वापस स्कूल आई है और उसने अपने दिमाग में एक ऐसा प्लान बनाया है जिसको एग्जीक्यूट करना है। वो स्कूल में छुट्टी होने के बाद में ऑफ़िस रूम में जाती है और चारों तरफ़ देखती हैं कि कोई है तो नहीं और लाना यहाँ पर किसी चीज़ को ढूंढ रही होती है। काफ़ी ढूँढने के बाद में लाना को चाबियों का गुच्छा मिल जाता है और इन चाबियों से लाना अब एक अलमीरा खोल रही है। काफ़ी चाबियाँ ट्राई करने के बाद में एक चाबी से अलमीरा खुल जाती है। इस अलमीरा में बहुत सारे एग्ज़ाम के पेपर्स लिफाफों में अलग अलग रखे हुए थे। लाना इस अलमीरा से एक लिफाफे को उठाती है और उसमें से एक पेपर निकाल के अपने बैग में डाल देती है और लिफाफे को अलमीरा में रख के अलमीरा को बंद करके वहाँ से कीज लेके चुपचाप बाहर निकल जाती हैं। स्कूल में लंच ब्रेक चल रहा होता है तो लाना सभी स्टूडेंट्स के कोट चेक करती हैं और उसमें से बैनी का कोट फाइंड आउट करती हैं और उसमें अपने द्वारा चुराया हुआ पेपर बैनी के कोट के पॉकेट में डाल देती हैं और चुपचाप वहाँ से चली जाती है। अगले दिन लाना जब स्कूल में आती हैं तो वो बहुत खुश दिखाई देती हैं और वो देखती हैं कि बैनी को पेपर चोरी करने की वजह से पुलिस अब पकड़ के ले जा रही है। बैनी भी लाना को देखता है, वो देखता है कि लाना के चेहरे पे अजीब सा सुकून और अजीब सी स्माइल है।
Ik heb er geen idee.
लाना आज बहुत खुश है क्योंकि उसको बैनी से छुटकारा मिल गया है।
Het eten bij de Chinees. Dat zei tegen
अगले दिन लाना और उसका हस्बैंड पिकनिक के लिए घर के पास ही लेक में जाते हैं और वहाँ पर काफ़ी देर स्विम करते हैं।
बैनी से छुटकारा पाने के बाद में लाना काफ़ी खुश होती है। वो देखती हैं कि उसका हस्बैंड लेक में डुबकी लगा रहा है और वो भी लेक में डुबकी लगा लेते हैं। जब लाना वापस से लेक से अपना मुँह बाहर निकालती है तो वो देखती है कि उसका हस्बैंड कहीं नहीं दिखाई दे रहा। वो काफ़ी देर तक इधर उधर नज़रें घुमाती हैं, लेकिन उसका हस्बैंड उसको नहीं दिखाई दे रहा। लाना इस बात से काफ़ी डर जाती हैं। लाना को ऐसा लगा कि बैनी वापस आ गया है और उसको सताने लगा है, लेकिन तभी वो देखती हैं कि उसका हस्बैंड लेक से बाहर आ गया है। बैनी का डर अभी भी लाना के दिमाग से पूरी तरह से गया नहीं था। लाना अगले दिन स्कूल में जाती हैं और वो देखती हैं कि बैनी की सीट अब खाली पड़ी है, लेकिन लाना को कल वाली खुशी अभी है नहीं, अभी उसको बड़ा अजीब सा लग रहा है। लाना बैनी को क्लासरूम में इमेजिन करती है, वो उसके साथ बिताए हुए टाइम को भुला नहीं पा रही है। बार बार उसके दिमाग में बैनी आता है। बैनी को फिजिकली उसने स्कूल से बाहर निकाल दिया था, लेकिन मेंटली उसके दिमाग में बैनी पूरी तरह से घुसा हुआ था। को समझ नहीं आ रहा कि वो क्या करे। कुछ दिनों के बाद में लाना एक बुक स्टोर पे जाती है, जहाँ पर वो अपनी डॉटर को एक बुक दिलवाती है, लेकिन उसकी डॉटर को वो बुक पसंद नहीं आती तो वो नाराज़ होके बुक स्टोर के दूसरे कोने में चली जाती है। तो लाना अपनी डॉटर को ढूंढती है और काफ़ी देर ढूँढने के बाद में भी लाना को अपनी डॉटर वहाँ बुक स्टोर में नहीं मिलती है। वो परेशान हो जाती हैं और बुक स्टोर के मैनेजर से बात करती हैं और फिर वहाँ पे पुलिस भी आती है और ये लोग सीसीटीवी फुटेज देखते हैं। फुटेज में लाना देखती है कि बैनी भी खड़ा है, जिसको देख के लाना को लगा कि बैनी ने उसकी डॉटर को किडनैप कर दिया है और बहुत घबरा जाती है। तभी उसके हस्बैंड का फ़ोन आता है। लाना उसके हस्बैंड को बताने ही वाली होती है कि उसका हस्बैंड कहता है कि अपनी डॉटर घर पे आ चुकी है, उसको कोई लड़का छोड़ के गया है। तो लाना फाइनली थोड़ी रिलैक्स होती है कि उसकी डॉटर घर पे पहुँच गई है। लेकिन लाना के लिए ये बात काफ़ी डराने वाली थी कि बैनी इतना खतरनाक है कि वो की डॉटर को, को बिना बताए उसके घर पे छोड़ आया है। अब लाना को लगा कि बैनी उसको पाने के लिए कुछ भी कर सकता है। फिजिकली तो लाना भी बैनी से काफ़ी अट्रैक्टेड थी, लेकिन वो मन ही मन ये जानती थी कि ये सब गलत है। फ़िज़िकल अट्रैक्शन में वो अपनी फैमिली बर्बाद कर देगी, इसलिए वो किसी तरह से बैनी से छुटकारा पाना चाहती थी। बैनी दिन रात लाना के दिमाग में रहता, उसको सोने नहीं देता, उसको अपने हस्बैंड के करीब भी नहीं जाने देता। लाना अगले दिन बैनी से परमानेंटली छुटकारा पाने का एक प्लान बनाती। अगले दिन सुबह लाना बैनी के घर के बाहर थोड़ी दूरी पर कार लेकर खड़ी हो जाती है और बैनी का वेट करती है। बैनी अपनी स्कूटी लेकर स्कूल जाने की तैयारी कर रहा है तो लाना भी उसके पीछे पीछे कार चला दे। बैनी तेज़ी से स्कूटी चलाता है तो लाना भी उसके पीछे पीछे अपनी कार की स्पीड बढ़ा देती है। जो टर्न बैनी लेता वही टर्न लाना भी लेता। ऐसा लग रहा था कि लाना के इरादे कुछ ठीक नहीं लग रहे हैं। अब वो अपनी ज़िंदगी और मन में मची हुई उथल पुथल को जैसे हमेशा हमेशा के शांत करना चाहती है। ये चलता हुआ बैनी एक टर्न लेता है और लाना देखती है कि आसपास कोई भी व्हीकल नहीं है।
और बड़ी सुनसान सी जगह होने की वजह से सीसीटीवी कैमरा भी नहीं है तो वो बैनी को साइड में से अपनी कार से ज़ोर से टक्कर मारती है, जिसकी वजह से बैनी अब मर जाता है। लाना यहाँ पे रुकती नहीं है और थोड़ी डरी हुई सही अपनी कार को आगे बढ़ा देती है। लेकिन थोड़ी दूर जाने के बाद में लाना अपनी कार रोकती, वो देखना चाहती है कि बैनी मरा या नहीं। बैनी एक्चुअली में मर चुका था। लाना के मन में बैनी का डर कुछ ऐसा बैठा जिसका अंजाम बैनी के लिए बहुत दुखद हुआ। लाना ने पता नहीं सही किया, गलत किया या उसने अपने मन की बात सुन ली और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा and thank you for watching.